हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ब्रांच के बारे में जिसका नाम है PAINT TECHNOLOGY. लोगों को जानने की उत्सुकता है कि इसमें क्या पढ़ाया जाता है, कहाँ job लगती है, कितने की job लगती है, किन किन कॉलेजेस में इसकी पढ़ाई होती है। ठीक है, तो मैं आपको बताऊं पहले तो इंपॉर्टेंस की कि PAINT TECHNOLOGY बहुत इंपॉर्टेंट ब्रांच है। आप सुबह से उठे, आप सवेरे से उठे और शाम तक जितनी भी चीजें आपके सामने से गुजरती हैं, आप देखिए उनमें हर जगह पेंट का इस्तेमाल है। इवन आपके पास जो सबसे ज्यादा देर तक रहने वाली चीज है मोबाइल, उसमें भी क्या है, पेंट का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, पहले तो मैं बात करता हूं कि इसमें आप लोगों को PAINT TECHNOLOGY के बारे में कि भाई इसे पढ़ाया क्या क्या जाता है। ठीक है, देखो यार, हर एक सरफेस के लिए अलग अलग कोटिंग की जाती है और अलग अलग तरह के पेंट किए जाते हैं। जैसे कार में, बाइक्स में, ठीक है, इवन वुड्स में अलग अलग तरह के पेंट किए जाते हैं। इवन जो घर के गेट होते हैं उन पर अलग तरह के पेंट किए जाते हैं। तो जो पेंटिंग की क्वालिटी है वो अब मटेरियल टू मटेरियल वेरी करती है। और पेंट भी करने के लिए हमें, जैसे मान लीजिए हम आयरन की चीज को पेंट कर रहे हैं तो हमारा टारगेट ऐसा रहता है कि भाई हम उसमें ऐसा पेंट करें ताकि उसमें कोरोजन ना हो, रस्टिंग ना हो, ठीक है ना, ताकि क्योंकि वो जल्दी जल्दी खराब ना हो। ठीक है, आप देखेंगे कि अगर आप कार लेने कभी जाए तो वहां पर metallic colour, non metallic colour ऐसी बातें करी जाती हैं। ठीक है, और कारों के जो कलर होते हैं वो काफी लॉन्ग लास्टिंग रहते हैं। इसके अलावा जो वॉल पर पेंट होना होता है उसमें भी डस्ट रेजिस्टेंट या क्या नाम है वाटर रेजिस्टेंट पेंट किए जाते हैं। इवन आपको बताऊं होम अप्लायंसेज में आजकल ऐसे ऐसे पेंट आ रहे हैं जिसमें आपको एडवर्टीजमेंट में सुना होगा कि भाई डस्ट फ्री पेंट, डस्ट नहीं पड़ेगा। तो वो सब किसका कमाल है? सब पेंट का कमाल है। डस्ट फ्री पेंट किए जाते हैं। इवन आपको बताऊं महंगी महंगी कारों में ग्लासेस पर पेंट किए जाते हैं ताकि उस पर डस्ट पार्टिकल या वाटर उस पर रुके ना, वाटर रेजिस्टेंट हो जाए। ठीक है, तो पेंट का बहुत ज्यादा इस्तेमाल है। PAINT TECHNOLOGY, देखिए PAINT TECHNOLOGY में आपको बताता है कि हर एक अलग अलग डिफरेंट सरफेस के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट तरह की कोटिंग करना सिखाया जाएगा और वहां पर कौन कौन से पेंट करने हैं वहां वहां पर डिपेंड होगा। ठीक है, मैं आपको बताऊं, देखिए आप सस्ती गाड़ियां देखने जाएंगे तो उसका पेंट की क्वालिटी अलग होगी और आप महंगी गाड़ियां देखिए BMW, Mercedes, उनकी पेंट की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। ठीक है, तो जितनी महंगी गाड़ी उसमें उतना अच्छा पेंट भी यूज किया जाएगा। इवन होम अप्लायंसेस में भी महंगे महंगे होम अप्लायंसेस में देखेंगे तो उसके जो पेंट होते हैं वो जल्दी हटते नहीं है, बाकी जो सस्ते मस्ते होते हैं वो जल्दी से हट जाते हैं। ठीक है, तो पहले तो मैं बात करना चाहता हूं कि इन बच्चों की job कहाँ लगती है। इन बच्चों की सबसे ज्यादा job लगती है ऑटोमोबाइल सेक्टर में। ऑटोमोबाइल सेक्टर में सबसे ज्यादा पैसा ही मिलता है। मैं ऑन एन एवरेज बोलूँ तो 8 से 12 लाख तक का पैकेज जो ऑटोमोबाइल्स कंपनी दे देती है। कुछ कंपनियों में नाम ले लेता हूं, मारुति, हुंडई, ठीक है, हीरो, इवन क्या नाम है आपका महिंद्रा, टाटा, और भी जितने भी फोर्स मोटर्स जितने भी हैं, सब जगह PAINT TECHNOLOGY के बच्चे जाकर के वर्क करते हैं और अच्छे पैसे कमाते हैं। इवन होम अप्लायंसेस, ठीक है, फैन, टीवी, वॉशिंग मशीन जो भी है, फ्रिज, सब में पेंट जो भी यूज होता है उसमें भी अच्छे खासे बच्चे जाकर के PAINT TECHNOLOGY के वर्क करते हैं, ठीक है। इवन मैं आपको बताऊं, पेंट प्रोड्यूसिंग कंपनीज जैसे एशियन पेंट्स, नेरोलैक, बर्जर, ड्यूलेक्स, इन कंपनियों में बच्चे जाकर के अच्छी job पा लेते हैं और लगभग 6 से 10 लाख तक का पैकेज पा लेते हैं, ठीक है। किसी किसी बच्चे की 15 लाख से भी स्टार्टिंग हो जाती है, मैं किसी किसी बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ऑन एन एवरेज 6 से 15 लाख तक के बच्चों का एवरेज placement चला जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब आपको जानना होगा कि किस कॉलेज में इसकी पढ़ाई कराई जाती है। तो देखिए, सबसे फेमस है ICT Mumbai, institute of chemical technology Mumbai, बहुत ही अच्छा कॉलेज है और यहाँ की PAINT TECHNOLOGY भाई my God बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, ठीक है। यहाँ पर आपको एडमिशन जेईई मेन के थ्रू या कहता है MSCT के थ्रू मिल जाता है। दूसरा है HBTU Kanpur, Harcourt Butler technological university Kanpur, यहां पर एडमिशन आप लोगों को जेईई मेन के थ्रू मिलेगा और केवल यूपी के बच्चों को मिलेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैं बताऊं, मेरे कॉलेज, ये मेरा खुद का कॉलेज है, यहां पर PAINT TECHNOLOGY में जो बच्चे थे हम लोग उनसे जलते थे क्योंकि वो PAINT TECHNOLOGY की कंपनी में चले जाते थे, ऑटोमोबाइल्स की कंपनी में चले जाते थे, केमिकल की कंपनी में चले जाते थे, ठीक है। इसलिए उनकी job सबसे पहले लगती थी और बहुत अच्छी लगती थी। खैर, Lakshmi Narayan institute of technology Nagpur, MSCT के थ्रू इसमें एडमिशन मिलता है। University institute of chemical technology Jalna, ठीक है, यहां पर भी आपको MSCT के थ्रू एडमिशन मिलता है, ठीक है। अब सबको जानना होगा कि इसे पढ़ाया क्या जाता है। देखिए, पहले सबसे ज्यादा जरूरी क्या है, कोटिंग एंड उसके ऊपर पेंटिंग यानी पिगमेंटेशन यानी अलग अलग पेंट की पढ़ाई कराई जाती है। और ये केमिकल टेक्नोलॉजी की ब्रांच है, इसलिए केमिकल के काफी सारे टॉपिक भी आपको पढ़ाए जाते हैं, ठीक है। देखिए करके मैं रीड कर देता हूं। Surface coating and their components, characteristics, analysis and evolution of coating, technology of formulation and manufacture of coating, technology of surface preparation, treatment and coating application, technology of inorganic pigments and extenders, technology of organic functional and effects of pigments, material and energy balance, fluid mechanics, mechanical operation, heat transfer, mass transfer, chemical reaction engineering, thermodynamics, technology of natural resin, alkyd and polyester, technology of synthetic resin and polymers। ठीक है, आप लोगों को अगर ये ब्रांच मिले कभी तो कभी ये मत सोचिएगा PAINT TECHNOLOGY, आप इसमें जरूर एंट्री लीजिएगा, ठीक है। बहुत बहुत बढ़िया ब्रांच है और इसका फ्यूचर भी बहुत अच्छा है, ठीक है। ये PAINT TECHNOLOGY ये मत सोचिएगा ये थोड़ा सा रह गया, आगे इसमें भी कई सारे रिसर्च हो रहे हैं, पेंट को अलग लेवल तक लेके जाने के लिए ट्राई चल रहा है, इसमें R&D बहुत चलता रहता है हमेशा, ठीक है। तो अगर आपको ये ब्रांच मिले इन कॉलेजेस में से किसी में, और अगर यहां मिले तो कतई नहीं छोड़िएगा भाई, इन दोनों कॉलेज में बहुत बढ़िया, ठीक है।
आपको अगर ये मेरा लेक्चर अच्छा लगा हो, कुछ सीखने को मिला हो, कुछ समझने को मिला हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए और बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा। इसके अलावा आपको अगर किसी और ब्रांच के बारे में जानना है या किसी और कॉलेज के बारे में जानना है तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं उस पर वीडियो भी जल्दी से जल्दी आपको प्रोवाइड करूंगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में। Bye bye.